कांटेक्ट किलिंग का मामला चाकू से घोपकर युवक के मौत के घाट उतारा गया पुरानी रंजिस के चलते एक युवक को अपनी जान से हाथ दोन पड़ा उक्त मामला सतना जिले के कोलगोमा थाना अंतरगत गहरा ना लेका जहां एक युवक पर बीथी साम आरूपियों के साथ समान लेकर आ रहे थे तभी पुरानी रंजिस को लेकर साकेत परिवार द्वारा चाकू से हमला कर घायल कर दिया गया जिसे अस्पिताल में भरती कर आया तो जहां उप्चार के दरवन उसकी मौत होगी इस घटना में कांटेक्ट किलिंग की भी बात की जा रही है प क्लिए कि अधिक घटना होई है किस के दोरा ये एक है कि एक है कि गई आपके यह तुक गुपता और और दी गई मैं इसमें सुरसाकेत और सुरसाइच गिनो साकेत और अनलोग मिल गर के गटना को वाळदाद किये हैं और कुछ पैसों के लिए और इंसे कोई रफिश ओन मि विवाद नहीं था अचानक से आगर के चाकोचा हमला करके विवाद बढ़ा है पर पहले अभी कल की देट की है कल जिनांक कि अधिन गटना हुई थी तो अधिना गए थाना अधिना अधिन गटना नाम है यह करते क्या थे ट्रांसपोर्ट को नाम कर दा अभी बालू कजान से आया था यहीं पैसे जग खाली था अभी कुछ नहीं कर रहा था और यह आपसी विवाद जो भी था इसकी चरंजित को ले कुछ पैसे की लें देन तो नहीं थी नहीं पैसे की कोई लें नहीं पैसा अगुन लोगों ने दिया है जो अमन गुप्ता अधिपा गुप्ता ने उन्होंने बीज से आरुपे रासी दे करके लिए घटना को अंजाम करवाया इन जो साथे परिवार के तिन के कारण क्या कारण कर देए था आपस में वीवाद थी बात चीत की उजी करने चिस लेकर के आज इतना बड़ा बारी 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 नहीं एसा ही मतलब रोड चलते विवाद क्या नाम है अब कौन है मेरता कापके शोटा वाजी